बापा बुरारिक एक सिद्ध पीठ है जो की कादरपूर गुरु गुराम के छेत्र में स्थित है ये सिद्ध पीठ लगबख धाईजार साल पुरानी है बाश्चापूर से दमदमा लेक की और जाने वाले रास्ते पर ये गाउं पढ़ता है रिठोज यदि हम बाश्चापूर से आए तो रिठोज से लगबख थाई किलोमेटर की दुरी पर ये सिद्ध पीठ इस्थित है यहाँ पर पहुचने के लिए जंगल का रास्ता भी लेना पड़ता है यहाँ पर जैसी हम इस प्राचिन मंदिर में अंदर खुछते हैं मेरे पीछे अगर आप देखें कुछ पेड़ियां ओपर जा लगी यहाँ पर एक शरी बाबा का मंदिर है और शरी बाबा के मंदिर में कहते हैं कि शायद शरी महराज यहाँ पर खुद विराजवान है क्योंकि यहाँ के बारे पर प्रचलित है वो यह है कि यहाँ पर मानी गई, मागी गई कोई भी कामना जो है वो पूरी होती है यहाँ पर बाबा बुरारिक ने तपस्या की थी, तपस्या के दोरान राक्षसों ने उन पर कई प्रहार किये और एक बहुत बड़ी शिला उनके पर फैंकी जिसको उन्होंने हवा में ही रोक दिया सरफ ये खहकर कि रुग्जा चोटंकी ये शिला आज भी यहाँ पर विद्धमान है, यही वो जगह है जहाँ पर बाबा बुरारिक ने धाए हजार साल पहले तपस्या की थी बाबा बुरारिक के स्थान पर अनेको बाबा यहां पर गद्दी पर विराज मान रहे आज बाबा सुनील दास बाबा बुरारिक की गद्दी पर विराज मान है